तो 6 जून को India vs Kuwait का मुकाबला आने वाला है। कुछ ही दिन बचे हैं यहाँ पे इस FIFA world cup qualifier के मुकाबले के लिए। और आपको मैं याद दिलाना चाहूंगा सिक्सटीन्थ नवंबर वो दिन था जहां पे FIFA world cup qualifier में कुवैत को एक जीरो से भारत ने हराकर भाई उम्मीदें बांधी थी FIFA world cup के अगले राउंड में जाने के लिए। हालांकि देखिए कुछ एक सेटबैक हमारे को अफगानिस्तान के खिलाफ में मिला, लेकिन अब हम यहाँ पे तैयार हो चुके हैं अगेंस्ट कुवैत। क्या यहाँ पे स्टार्टिंग प्लेइंग इलेवन हो सकती है भाई, उसके ऊपर चर्चा करेंगे। जैसा आपको मालूम है यहाँ पे जो 27 जो प्लेयर्स सिलेक्ट किए हैं अभी कोच इगोर स्टिमैक ने, जहां पे गोलकीपर गुरप्रीत सिंह संधू, अमरिंदर सिंह, विशाल कैथ को चुना गया। डिफेंडर में आमिर अनवाड़े, अनवर अली, जय गुप्ता, लालचुंगनुंगा, मेहताब सिंह, नरेंद्र गहलोत, निखिल पुजारी, राहुल भेके एंड सुभाशीष बोस को चुना गया। मिडफील्डर के लिए अनिरुद्ध थापा, ब्रैंडन एडमंड जैक्सन और चांगते, लिस्टन कोलासो, महेश, नंदा कुमार, सहल अब्दुल समद, सुरेश सिंह को यहाँ पे चुना गया। और फॉरवर्ड में यहाँ पे डेव-, डेविड आए हैं, मनवीर सिंह आए हैं, रहीम अली, सुनील छेत्री और विक्रम प्रताप सिंह आए हैं। तो यहाँ पे आ, काफी, आ, काफी एक्साइटिंग ट्वेंटी सेवन प्लेयर चुने हैं यहाँ पे। और देखिए एक सेटबैक जो आपको ध्यान में रहेगा यहाँ पे आ, कि अपुया नहीं खेल रहे हैं क्योंकि भाई उनके एग्जाम चल रहे हैं, इसके चलते अपनी नेशनल ड्यूटी नहीं दे पा रहे हैं वो। हालांकि आ, इसके अलावा जो एक और सेटबैक लगा कि यहाँ पे गोगोई, पार्थिव गोगोई का यहाँ पे नाम लिया जा रहा था कि नंबर नाइन पोजीशन के लिए पार्थिव गोगोई को चुना जाएगा, लेकिन वो भी चोटिल हो गए यहाँ पे। तो यार क्या यहाँ पे संभावित शुरुआती इलेवन हो सकती है यहाँ पे? तो जैसा आपको ध्यान रहेगा अफगानिस्तान के अगेंस्ट में हम गुरप्रीत सिंह संधू के साथ में एज अ गोलकीपर खेले थे। सुभाशीष बोस, राहुल भेके, अनवर अली, निखिल पुजारी यहाँ पे जो है दिखे थे डिफेंड करते हुए। चार दो तीन एक का फॉर्मेशन था यहाँ पे। और आपको ध्यान हो कि संदेश झिंगन अभी भी अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पे संदेश झिंगन तो देखिए सेलेक्ट भी नहीं करे गए हैं, चोट के कारण वो बाहर है, तो वो तीसरे प्लेयर हैं जो चोट के कारण बाहर है। अपुया जिक्सन यहाँ पे खेलते, लिस्टन कोलासो, फर्नांडिस, मनवीर सिंह और सुनील छेत्री यहाँ पे दिखे थे आपको। तो देखिए अपुया के बदले यहाँ पे सुरेश हैं, आपके अनिरुद्ध थापा हैं जो यहाँ पे उनके बदले खेल सकते हैं। और लिस्टन कोलासो अगर आप देख रहे हैं यहाँ पे, तो लिस्टन कोलासो की जगह पे आप चांगते को खेलते हुए देख सकते हैं। तो अगर देखा जाए तो प्लेइंग इलेवन शायद इस तरीके की हो सकती है कि संधू यहाँ पे एज अ गोलकीपर ही आपको दिखेंगे। हालांकि देखिए विशाल कैथ का भी ऑप्शन है, लेकिन संधू के साथ में कुछ पहले भी काफी टाइम जा चुके हैं, तो संधू और यहाँ पे सुभाशीष बोस, आपके अनवर अली, राहुल भेके और शायद निखिल पुजारी की जगह पे अमेर अनवाड़े अगर आपको दिखे तो बेटर रहेगा। यहाँ पे अमेर अनवाड़े खेलते नजर आएंगे। यहाँ पे सुरेश और जैक्सन के साथ में भाई मिड में उतरेंगे और फॉरवर्ड में आप चांगते, ब्रेंडन फर्नांडिस और मनवीर सिंह को खिला दीजिए और खिला दीजिए सुनील छेत्री को। तो ये ये लग रही है मुझे प्लेइंग इलेवन और उम्मीद है भाई एक्साइटिंग 27 के साथ में यहाँ पे उतर रहे हैं कोचिंग में तो नए जो प्लेयर है आई लीग के प्लेयर है भाई, उनको भी शायद मौका दें, लेकिन मैच काफ़ी काफ़ी खतरनाक ये मैच होने वाला और काफ़ी उम्मीदों भरा ये मैच होने वाला। तो भाई आप लोग कितने एक्साइटेड हैं, आप कमेंट करके बताएं आपकी प्लेइंग इलेवन क्या है, उसके बारे में भी कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन की बेल जरूर दबाएं ताकि फुटबॉल के अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें। तो आज के लिए इतना ही, thank you.